Dixit jewellers, Jeevandeep Niwas, bypass road, BCS Shimla.
Shimla में सोमवार को पत्रकारों से बातचीत के दौरान कैबिनेट मंत्री जगत सिंह नेगी ने कहा कि सरकार पूरी तरह स्थिर है। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं होता तो जयराम ठाकुर अभी नाच रहे होते। उन्होंने कहा कि भाजपा संविधान और नैतिकता के खिलाफ काम कर रही है। भाजपा बेशरम पार्टी हो गई है। उन्होंने कहा कि बागी विधायक अपनी नाराजगी पार्टी के समक्ष रख सकते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और आज उन्हें अपनी गलती का दंड मिला है। वहीं जगत सिंह नेगी ने कहा कि कैबिनेट में मेरे झगड़े की खबर गलत है। मेरे विभाग से संबंधित एजेंडा पूरा हो चुका था, इसलिए मैं मुख्यमंत्री से बात करके आया था। मीडिया में चली रोहित ठाकुर से मेरे झगड़े की खबर भी गलत है। उन्होंने कहा कि मेरी और मेरी पार्टी की छवि खराब की गई है।
सरकार स्टेबल नहीं होती तो बीजेपी वालों ने आज हमें छोड़ देना था। इस टाइम तो, तो जयराम जी जो है नाच रहे होते, पर जयराम जी आज दर दर भटक रहे हैं, कभी दिल्ली, कभी चंडीगढ़, कभी Shimla भटक रहे हैं। तो कारण ये है कि वो माइनॉरिटी में है और कांग्रेस की सरकार जो है पूरी तरह से जो है बहुमत के साथ है और इस बहुमत को तोड़ने के लिए वो मतलब हर किस्म के हथकंडे अपना रहे हैं। आपने देखा होगा पहले छः लोगों को जो है किस तरह से उन्होंने डिस्क्वालीफाई कराया और आज कह रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं। वो जो छः विधायक जो डिस्क्वालीफाई वो कांग्रेस के विधायक हैं, बीजेपी का लोकल स्टैंड का है सुप्रीम कोर्ट जाने का। इसका मतलब ये एक बड़ी गहरी साजिश थी कि एक चुनी हुई सरकार को गिराने के लिए भाजपा ने जो है एक षड्यंत्र रचा। उस षड्यंत्र के तहत जो है सारे ये इस किस्म के जो है कांड हुए और अभी भी इनको शर्म नहीं आ रही। ये ऐसी बेशरम पार्टी बन गई है और जयराम जी के जो है ये तो सबसे बड़े बेशरम हो गए हैं कि कहते हैं कि हम जो है इस सरकार को जो है सुबह उठेंगे तो आपको पता लगेगा सरकार गिर गई है। तो इस किस्म की बात कहना अपने आप में जो है एक नकारात्मक सोच की बात है, जो संविधान के खिलाफ है, जो नैतिकता के खिलाफ है। तो ये फिर भी जो है इसको अगर हम टॉलरेट कर रहे हैं तो फिर समझ सकते हैं कि लोकतंत्र कितने जो है खतरे में है।
सर जिस तरह से ये
जानते हैं कि लोकतंत्र जो है एक संविधान के तहत चलता है। जो संविधान में नियम दिए हैं उन नियमों की अवहेलना की जा रही है, उन नियमों नियमों को ताक पे रखा जा रहा है और जनता ने हमें पाँच साल के लिए चुन के भेजा है और भारी बहुमत के साथ चुन के भेजा है। अब इनको ये है कि पाँच साल तक ये जो है सत्ता के नज़दीक नहीं आ सकते थे, तो सत्ता से बाहर जैसे मछली को निकालते पानी से, उस किस्म की तड़प बीजेपी के लोगों के अंदर है और किस तरह से ये दोबारा सरकार में वापस आने का तरीका ढूंढ रहे हैं। क्या ये संवैधानिक है कि चुनी हुई सरकार को आप प्रलोभन से, चुनी हुई सरकार को जो असंवैधानिक तरीके से जो है इसको गिराकर आप सरकार में आएंगे? कौन सी नैतिकता की आप बात कर रहे हैं? क्या ये सरकार अगर अगर मैं कह रहा हूँ कि अगर मान लो कि बीजेपी के बात कर मान लेते हैं कि सरकार गिर जाती है, तो ये जो आएंगे क्या ये नैतिक तरीके से आएंगे? क्या ये हमारा लोकतंत्र रहेगा भविष्य में? क्या हम उस दिशा में नहीं जा रहे हैं कि कल जो है हमारा लोकतंत्र खतरे में है, हमारा संविधान खतरे में है? तो किस तरह से भविष्य हिमाचल का नहीं है, भविष्य इस देश के अस्तित्व का है कि ये देश भविष्य में किस दिशा में जा रहा है। क्या ये लोकतंत्र रहेगा जिस लोकतंत्र के लिए हमारे महान नेताओं ने जो है महान बलिदान दिया है? आज हम उस बात को भूलकर दोबारा से क्या डिक्टेटरशिप की तरफ जा रहे हैं, दोबारा से क्या गुलामी की तरफ जा रहे हैं? तो ये बड़ी शर्मनाक घटना हो रही है और इसको बड़े बेशर्मी से किया जा रहा है और फिर भी ये लोग जो है अपने आप को नापाक कह रहे हैं। ये एक सबसे बड़ी आज जो है एक, एक सोच जो हमें करनी चाहिए उसका है।
सर ये तो बीजेपी का सवाल में ऐसा कहें
साथियों के, मैं अपने साथियों के बारे में वैसे कहना नहीं चाहता था, परंतु अब मुझे कहने के लिए मजबूरन कहना पड़ रहा है। अगर उनको कोई भी पार्टी से या हमारे क्या कहते हैं सरकार से या मुख्यमंत्री से कोई भी शिकायत थी तो उसके लिए हमारे पास सीएलपी का फॉर्म होता है। हर मीटिंग से पहले सीएलपी की बैठक होती है, उसमें सभी को पूरी आज़ादी होती है अपनी बात कहने का। और एक ये फॉर्म था जिसमें वो रिहर्सल कर सकते थे, सेकंड फॉर्म था पार्टी के माध्यम से कर सकते थे। इन दोनों को इन्होंने जो है उपयोग नहीं किया। और बल्कि जिस दिन हमारा ये जो विधानसभा का सेशन था उस, उस समय भी सीएलपी बुलाई गई थी, सीएलपी में सारे लोग बैठे और इस किस्म की बात, इस किस्म की शिकायत वहाँ पर किसी भी मान्य जो छः लोग हमारे से बाहर हो गए हैं इन्होंने नहीं रखी। बल्कि जिस दिन लोग राज्यसभा का वोटिंग होना था, शाम को सात बजे जो है सीएलपी फिर थी, उस सीएलपी में सभी मान्य जो लोग हैं आज निष्कासित हुए हैं ये भी आए। उन्होंने वहाँ पर एक शब्द अपनी नाराज़गी के बारे में नहीं बताया। अगर वो कहते हैं कि भाई हम वोट जो है नहीं डालेंगे, हम नाराज़ हैं, हमारी नाराज़गी को दूर की जाए, तो वो एक संविधान के तहत लोकतंत्र में ये बहुत बड़ा एक अधिकार जो था उसको उन्होंने खो लिया।
तो क्या ये
अब, अब जब ये निष्कासित हुए हैं, अब ये कह रहे हैं कि हमारे ये ये ग्रीवेंस थे, फलाने थे, तो क्या इनको ये अधिकार है? अगर ये हमारे पार्टी के आदर्शों से भी अगर अलग हो गए हैं या नाराज़गी थी तो रिज़ाइन कर देते, रिज़ाइन करके दोबारा से चुनाव लड़के आ जाते। और जिन्होंने आपको नाराज़गी दी या जिन्होंने आपको जो है मौका नहीं दिया उनके खिलाफ कर लेते आप, वो तो एक लोकतांत्रिक तरीका था। परंतु आप जो है दूसरे खेमे में जाएंगे तो हमारा जो संविधान में शेड्यूल दस में बताया हुआ है, जब, जब आप अपने दल के खिलाफ जाओगे, आप बजट सेशन चला हुआ है, बजट में अगर एक भी कट मोशन गिर जाए तो सरकार गिर जाती है। तो आप तो सरकार गिरा रहे थे, आप कहाँ थे सरकार के साथ? तो ये जो डंडा तो बजने था आपके ऊपर, बिना डंडा बजाए आपको कैसे छोड़ देते? कोई भी खेल होता है नियम से चलता है। मान लो आपका क्रिकेट का मैच हो रहा है, उसमें तेईस फुट दूर से आपको बॉलिंग करनी है, मैं नहीं मानूंगा, मैं कहूँगा मैं पंद्रह फुट से कर दूंगा, तो कैसे खेल करेंगे आप बताइए?
तो नियम से ही खेल भी चलता है, नियम से ही जो है सरकारें चलती है, संविधान से चलता है, ये मेरा कहना है।
ये चूक भाजपा से हुई है क्या?
हाँ, इसके बारे आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं।
सर जो बागी है वो कह रहे हैं कि और भी।
तो हमें तो हमें तो जो है आखिरी पड़ाव जो है सुप्रीम कोर्ट है।
कि न्याय के रास्ते से।
हमने हमेशा सुप्रीम कोर्ट के चाहे फैसले, चाहे हमारे हमारे मतलब उसका फ़ायदा हुआ नहीं हुआ, हम हमेशा आखिरी लोकतंत्र में है क्या, हमें तो सुप्रीम कोर्ट तक ही सीमित है। सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला देगा उसको हमें मान्य है और क्या करेंगे।
सर चर्चा ये।
तो भावनाएं जो है खुली रहती है, कोई चीज़ ऐसा नहीं होता कि आज आप कहेंगे कि हम दो दोस्त हैं, कल वही दो जो दोस्त हैं दुश्मन बन जाते हैं और दुश्मन दोस्त हो जाते हैं। तो राजनीतिक संभावनाएं तो कभी समाप्त नहीं होती।
सर दूसरा सर एक काफ़ी सारी अफवाह भी यहाँ पे चल रही है कि जब कैबिनेट थी कि आप वहाँ से पिछले कल यहाँ पर बात की।
पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि कैबिनेट का मतलब नहीं होता है कि वहाँ जाके राम सलाम करो, जप्पी लगाओ। कई मुद्दे होते हैं जिसके ऊपर एक दूसरे की सहमति नहीं होती है, इसीलिए कैबिनेट होता है। कैबिनेट में हम एक दूसरे के विचारों को भी समझते हैं। पॉलिसी में अगर हमें लगे ए ठीक नहीं है, बी ठीक नहीं है, हमें डिस्कस करने का पूरा अधिकार है और उस अधिकार का हम लोग पूरा पालन भी करते हैं। और फिर बहुमत की जो राय होती है कैबिनेट में, उसी का फैसला होता है। जहाँ तक अभी एक ये जो कांड, जिसको कांड का रूप दिया जा रहा है, ये ना तो कांड था ना कोई उस किस्म की वारदात हुई है। जहाँ तक मेरा, मुझे जो है इसमें घसीटा गया है, एक चैनल है शायद हिमाचल दस्तक के नाम से है और एक आई बी एक्स के नाम से चैनल है, दो मैंने देखे थे और मुझे किसी ने बताया भी नहीं। मैं वैसे स्क्रॉल कर रहा था तो मैं जब चंडीगढ़ पहुंचा देखा तो मुझे बड़ा दुख हुआ, क्योंकि मैं तो जो है जो कैबिनेट था दो बजे के आसपास लंच टाइम हो गया था, दो से भी बल्कि थोड़ा समय हो गया था, लंच ब्रेक हुआ, जो फर्स्ट लिस्ट एजेंडा का था वो ख़त्म हो चुका था और मैंने मुख्यमंत्री के ध्यान में लाकर मैं जो है निकला। मेरा क्योंकि टूर प्रोग्राम ऑलरेडी सर्कुलेटेड था, मैंने परमाणु तक जाना था, तो मैं वहाँ से निकला और जब बाद में देखा तो ये दो न्यूज़ चैनल्स ने इस किस्म की कहानी गाड़ी गई कि जिसमें मैं रोहित ठाकुर उनके साथ झगड़ गया और उनको, उनके साथ जो है हम दोनों के बीच में जो है बहुत ज़्यादा तनाव रहा। तो इस किस्म की झूठा एक प्रचार करके मुझे समझ नहीं आया कि ये चैनल वाले करना क्या चाहते थे। वो उन्होंने जो है मेरी छवि खराब की, रोहित ठाकुर की छवि भी खराब की, सरकार की छवि भी खराब की और मेरे सैकड़ों मेरे जो पार्टी के जो शुभचिंतक हैं, मेरे लोग हैं, उनसे आया कि भाई अब इस किस्म की क्या वारदात हुई। हम अपने पार्टी के लोगों के नज़रों में भी हमें गिराया गया। मैंने तुरंत जो है उस चैनल के जो करने वाले हैं उनसे संपर्क किया और मैंने कहा आपने ये जो है षड्यंत्र क्यों किया, आपने ये झूठी खबर क्यों फैलाई। तो वो जो है इधर उधर की बात करके बात टालने की कोशिश की। तो मैं जो है बहुत आहत हुआ हूँ इस बात से। मैं जो है जो भी कानूनी कर, जो मेरे पास कानून का सहारा है मैं उसको लेकर इन दोनों चैनल के खिलाफ जो है मैं कानूनी कार्रवाई करूँगा।
सर दूसरा coordinate.
Bureau report, city channel, Shimla.